नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सुरेंद्र कुमार और आप देख रहे हैं smart tecnicle चैनल। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना फ्री गैस कनेक्शन का लिस्ट अपने मोबाइल से कैसे निकालते हैं। किसी भी स्टेट का फ्री गैस कनेक्शन का लिस्ट अपने मोबाइल से निकाल सकते हैं। और ये वीडियो को शुरू से लेकर के अंत तक देखें, क्योंकि मैं इस वीडियो में आपको दो तरीका से फ्री गैस कनेक्शन का लिस्ट आपको निकाल के बताने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको इस वेबसाइट पर आ जाना है, my L P G dot dot in, इस इस वेबसाइट पर आ जाना है। यह लिंक मैं आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, वहां से डायरेक्ट इस पेज पर आ सकते हैं। आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको कंपनी को कंफर्म करना है, आप किस कंपनी का लिस्ट निकालना चाहते हैं। यहाँ पर है भारत gas, उसके बाद है एचपी, उसके बाद है इंडियन। तो मैं आपको यहाँ पर भारत gas भारत gas का जो सिलेंडर है उसका लिस्ट निकाल के आपको बताने वाला हूँ। तो यहाँ पर आपको भारत गैस सिलेंडर के ऊपर में क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक कर देने के बाद आपके सामने में फिर से एक पेज खुल के आ जाएगा। आपको यहाँ पर जो है एरो का सिंबल जो है इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करना है और इसको स्लाइड स्लाइड करते हुए जाना है, टिक करते हुए इसको टिक करते हुए रहना है। और यहाँ पर है उज, उज्ज्वला बेनिफिशरी बेनिफिशरी इसके ऊपर में क्लिक कर देना है। आपको हम बता देते हैं कहाँ पर क्लिक करना है। यहाँ पर जो है उज्ज्वला बेनिफिशरी, इसके ऊपर में क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक कर देने के बाद आपके सामने में फिर से एक इस तरह का पेज खुल के आ जाएगा। आपको यहाँ पर स्टेट को सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर जिस भी स्टेट का आप देखना चाहते हैं वह स्टेट यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। तो चलिए मैं यहाँ पर बिहार को सेलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट का नाम देना है। आप आपका डिस्ट्रिक्ट जो पड़ता है वह डिस्ट्रिक्ट यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। तो चलिए मैं एक डिस्ट्रिक्ट को सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद में ये जो कैप्चा है, ये कैप्चा को इस बॉक्स में इस बॉक्स में फिल करके और यहाँ पर सबमिट के ऊपर में क्लिक कर देना है। तो चलिए यहाँ पर हम कैप्चा को फिल कर देते हैं। जिस प्रकार से ये कैप्चा लिखा हुआ उसी प्रकार से कैप्चा को फिल करना है। यहाँ पर है फाइव कैपिटल जेड, उसके बाद है सेवन, उसके बाद है फोर और उसके बाद है वन और उसके बाद है एफ, कैपिटल एफ है। और यहाँ पर ये डाल करके और सिंपल यहाँ पर सबमिट सबमिट के ऊपर में क्लिक कर देना है। सबमिट के ऊपर में क्लिक कर देने के बाद आपके सामने में फिर से इस तरह का पेज खुल के आ जाएगा। आपको यहाँ पर नाम देख सकते हैं, बेनिफिशरी नेम है, यहाँ पर लोकेशन का भी नेम है। तो इस प्रकार से इसमें अपना नाम देख सकते हैं। अगर ये लिस्ट में अगर आपका नाम है तो आपको फ्री में गैस कनेक्शन दिया जाएगा। आपको अगर इस पेज में अगर नाम नहीं मिलता है तो आपको यहाँ पर फर्स्ट सेकेंड फोर थर्ड फोर फाइव ये पेज को ओपन कर लेना है। दूसरा नंबर पेज को ओपन कर लेना है, इसमें नाम आपको मिल सकता है। अगर इस पेज में भी अगर आपका नाम नहीं है तो तीन नंबर चार नंबर पेज को इसी तरह से आप नेक्स्ट नेक्स्ट करते हुए जाना है और इसमें आपको नाम मिल जाएगा। तो ये पहला पहला तरीका है गैस कनेक्शन बेनिफिशरी लिस्ट निकालने के लिए। और आपको मैं दूसरा तरीका बताने वाला हूँ। आपको क्या करना है, आपको इस पेज पर, इस वेबसाइट पर आ जाना है W W dot J A Y dot N I C dot in. इसका भी लिंक मैं आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे। आपको इस पेज के ऊपर में इस वेबसाइट के वेबसाइट पर आ जाइएगा। आपको यहाँ पर क्या करना है, यहाँ पर जो है थ्री लाइन, इसके ऊपर में क्लिक कर देना है। यहाँ पर है थ्री लाइन, इस इसके ऊपर क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक कर देने के बाद यहाँ पर है आवास सॉफ्ट, दूसरा नंबर में है आवास सॉफ्ट, इसके ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद में यहाँ पर है रिपोर्ट का जो सिंबल है, रिपोर्ट का जो ऑप्शन है, रिपोर्ट के ऊपर क्लिक कर देना है। रिपोर्ट के ऊपर क्लिक कर देने के बाद आपको इसको नीचे स्क्रॉल करते हुए नीचे आना है और यहाँ पर है, यहाँ पर है जी कॉन्फ्रेंस, यहाँ पर आपको ये वाला ऑप्शन में यहाँ पर चार नंबर में है कॉन्फ्रेंस भी विथ पीएम उज्ज्वला योजना, ठीक है, यहाँ पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक कर देने के बाद आपके सामने फिर से एक नया पेज खुल के आ जाएगा। अब आपको यहाँ पर स्टेट को सेलेक्ट करना है, जिस भी स्टेट को आप देखना चाहते हैं वह स्टेट यहाँ पर सेलेक्ट करना है और उसके बाद में यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट को सेलेक्ट करना है। तो चलिए हम यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट को सेलेक्ट कर लेते हैं और उसके बाद यहाँ पर यहाँ पर ब्लॉक को सेलेक्ट करना है। ब्लॉक को सेलेक्ट कर लेने के बाद आपको आपका यहाँ पर गांव है तो गांव का नाम सेलेक्ट कर लेना है। तो चलिए हम गांव का नाम सेलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद यहाँ पर ये जो कैप्चा है सेवेंटी माइनस फिफ्टी, इसको घटा करके और इस बॉक्स में ये कैप्चा को फिल कर देना है, इस बॉक्स में फिल करना है और यहाँ पर सबमिट के ऊपर में क्लिक कर देना है। तो चलिए हम यहाँ पर घटा करके और यहाँ पर फिल कर देते हैं। और ये कैप्चा को फिल कर देने के बाद यहाँ पर सबमिट के ऊपर में क्लिक कर देना है। सबमिट के ऊपर क्लिक कर देने के बाद आपके सामने में देखिए यहाँ पर आ गया है A H L T I N beneficiary name, village का नाम, और ये आप देख सकते हैं एड्रेस भी है और कोड, कोड नंबर, उसके बाद है इंस्टॉले इंस्टॉलेंड डेट, ये सारी जानकारी आप निकाल सकते हैं। इस आप नाम भी निकाल सकते हैं। इस देख लीजिए, इसमें सारी जानकारी आप निकाल सकते हैं। और इसको अगर डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ पर डाउनलोड पीडीएफ पीडीएफ के ऊपर में क्लिक करके और इसको डाउनलोड भी कर सकते हैं। इस लिस्ट का इसमें भी नाम रहेगा और आपके पंचायत में जितने भी free gas कनेक्शन जो लिए हैं उनका भी इसमें नाम आ जाएगा। तो इस यहाँ पर डाउनलोड के ऊपर में क्लिक कर देना है, आप इसको डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर डाउनलोड हो ये हो चुका है। यहाँ पर देख लीजिए नेम, विलेज का नेम, एड्रेस और यहाँ पर सारी जानकारी आपको यहाँ पर आ जाएगा। तो इस तरह से आप प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना फ्री गैस कनेक्शन का लिस्ट अपने मोबाइल से निकाल सकते हैं। अगर ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बेल का आइकन का बटन जो है उसको प्रेस करें ताकि जो मेरा नया नया वीडियो बनता है उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। और शेयर करें दोस्तों के साथ ताकि उनको भी पता हो जाए। तो मिलते हैं अगले वीडियो अगले वीडियो में एक नए वीडियो के साथ।